हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं मेट्रो रेल की तरफ से एक नई वैकेंसी आई है 2021 की। जो भी कैंडिडेट टेंथ, ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन पास है किसी भी स्ट्रीम या किसी भी सब्जेक्ट से, तो वो अप्लाई कर सकते हैं। मेल और फीमेल के लिए ऑल इंडिया लेवल पे जॉब है। सैलरी आपकी स्टार्ट होगी यहाँ पे छत्तीस हज़ार से और आपकी जिस तरह से आगे बढ़ती रहेगी आपकी सैलरी इनमें जो है इंक्रीज होते रहेंगे। सिलेक्शन प्रोसेस, एग्जाम पैटर्न, पूरी जानकारी आपको दी जाएगी ताकि इस वैकेंसी को आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, प्लीज़ आप लोग जो है वीडियो देखने के बाद डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया रहता है जहां से आप ऑनलाइन इसे अप्लाई कर सकते हो और इसकी Official website का, उसके बाद Telegram Group में और Telegram Channel में मैं जो हूँ इस सभी का जो है वह नोटिफिकेशन का जो है वह पीडीएफ सेंड कर देता हूँ। प्लीज़ सभी पे ज्वाइन रहिए और सभी से देखते रहिए, क्योंकि आप सभी में से कुछ कैंडिडेट हैं जो चेक नहीं करते हैं और बोलते हैं फेक न्यूज़ है या किसी भी तरह की और भी बातें बोलते हैं। तो प्लीज़ आप लोग जो है डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करिए कीजिए, वहाँ पे आपको पूरी डिटेल में और भी सारी महत्वपूर्ण जानकारी होती है जो मैं आपको वीडियो में नहीं बताता हूँ तो डिस्क्रिप्शन में भी दे देता हूँ। तो दोस्तों आगे बढ़ेंगे और जानेंगे पूरी जानकारी मेट्रो रेल भर्ती 2021 के बारे में। दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा यूपी यानी कि Lucknow metro rail various post recruitment 2021 की ये जो है वैकेंसी है और यहाँ पे जो है लखनऊ सिटी आपकी पोस्टिंग होगी। अगर आप कहीं से भी बिलोंग करते हैं किसी भी स्टेट से तो आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपकी पोस्टिंग जो होगी वह लखनऊ में होगी। Metro rail corporation limited Uttar Pradesh की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है। आप देख सकते हैं असिस्टेंट मैनेजर के लिए, station station controller cum train operator के लिए, एससी और टीओ की, उसके जो है और भी सारे पोस्ट हैं जो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी IMPORTANT DATES की। दोस्तों इसकी Starting Date है आपकी बता दूं 10 मार्च 2021 से Last Date 2 अप्रैल 2021 रखी गई है। Fee payment करने की Last Date जो है 2 अप्रैल 2021 रखी गई। Exam Date और नोटिफिकेशन के बारे में अभी कोई भी जानकारी नहीं दी गई है, जैसी आएगी मैं आपको बता दूंगा। दोस्तों APPLICATION FEE General, OBC और ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट के लिए पाँच सौ नब्बे रुपये रखे गए हैं। एस सी, एस टी और पी एच वालों के लिए दो सौ छत्तीस रुपये रखे गए हैं। मेल और फीमेल दोनों के लिए है दोस्तों, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिए। जॉब लोकेशन जैसे कि मैंने आपको बताया लखनऊ है। यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो एज की कैलकुलेशन आपकी जो है वह एक दिसंबर 2021 से की जाएगी। मिनिमम एज जो है आपकी कम से कम एज आपकी 21 वर्ष यहाँ पे होनी आवश्यक है और सबसे ज़्यादा जो है आपकी मैक्सिमम एज जो है या अट्ठाईस वर्ष वर्ष है तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों एज में आपकी रिलैक्सेशन मिल जाएगी, जैसे ओबीसी वालों के लिए यहाँ पे जो है तीन साल की छूट और एस टी एस टी और एस सी एस टी वालों के लिए यहाँ पे जो है पाँच साल की छूट, जो यूपी के होंगे उनके लिए, ठीक है, छूट उन्हीं को सिर्फ मिलेगा। नेक्स्ट आप देखते हैं जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है यहाँ पे वह दो सौ बिरानवे है। दोस्तों मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा जो है यहाँ पे पोस्ट वाइज देख सकते हैं वैकेंसी दी गई है, कितनी कितनी जो है किस पोस्ट पे कितनी वैकेंसी दी गई है। अब यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो असिस्टेंट मैनेजर के लिए जो यहाँ पे देख सकते हैं ऑपरेशन है, उनके लिए कैंडिडेट्स के बाद जो है बैचलर डिग्री होना चाहिए रिलेटिव स्ट्रीम से, किसी भी यूनिवर्सिटी या किसी भी जो है वह बोर्ड से, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मोर डिटेल यहाँ पे दी गई है। स्टेशन जो कंट्रोलर है कम ट्रेन ऑपरेटर के लिए, ठीक है, तो उनके लिए यहाँ पे जो है वह मांगी गई है पॉलिटेक्निक जो engineering diploma in electronical electronics electronics and techno communication में अगर आपका है तो आप जो इस पोस्ट के लिए जा सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मेंटेनर सिविल के लिए यहाँ पे जो भी कैंडिडेट हाई स्कूल पास हैं, ठीक है, टेंथ पास हैं और साथ में आईटीआई की सर्टिफिकेट उनके पास जो है फीटर ट्रेड से है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मेंटेनेंस यहाँ पे जो है वह मेंटेनर इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पे देख सकते हैं, उनके पास भी जो है जो इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं उनके पास यहाँ पे जो है टेंथ का जो है यहाँ पे क्लास पास कर रखे हों और साथ में जो है इलेक्ट्रॉनिकल से इन्होंने जो है वह अपना आईटीआई कर रखा है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। मेंटेनर से यहाँ पे देख सकते हैं एस एस एन टी की जो है यहाँ पे वैकेंसी है, उसमें अगर आप हाई स्कूल पास और साथ में जो है आईटीआई की सर्टिफिकेट इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल से ट्रेड से है तो आप जो है इस पोस्ट के लिए जा सकते हैं। दोस्तों मैंने आपको बता दूं कि आपको कैसे अप्लाई करना है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जो है वह 10 मार्च 2021 के बाद इसकी लिंक एक्टिव हो जाएगी। डिस्क्रिप्शन में आपको जो है उसका लिंक मिल जाएगा जहां से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो वहां से जो है आराम से आप अच्छे से कर सकते हैं। और लिंक एक्टिव होगी तो मैं आपको करके भी बता दूंगा दोस्तों। अब मोड ऑफ सिलेक्शन की बात की जाए दोस्तों, तो यहाँ पे मोड ऑफ सिलेक्शन जो है आपकी वह पहले होगी रिटन टेस्ट, ठीक है, जो कि दो पेपर होंगे एएम वाले में। उसके जेई में जो है यहाँ पे देख सकते हैं इसमें भी आपकी दो पेपर होने वाली है। उसके बाद इसमें जो है ट्रेड टेस्ट भी होंगे, ठीक है, जेई वाले में, और यहाँ पे मेडिकल टेस्ट भी आपकी ली जाएगी। उसका रेस्ट जितने भी पोस्ट बचते हैं उनके लिए भी आपको जो है वह रिटन टेस्ट लिए जाएंगे, दो की जो कि दो पेपर की होगी। उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू और मेडिकल यहाँ पे टेस्ट आपसे ली जाएगी। तो ये सभी जानकारी मैंने आपको दे दी है। अगर आप भी Telegram Group और चैनल दोनों ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं और वहाँ से आप हमसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।